गाइस नमस्कार। बहुत अरसों बाद आज फिर से एक व्लॉग बनाने का मूड हो गया।
हम ज़िंदा है।
गाइस हम लोग भी हैं देखिए गाइस गाइस ये मैं हूँ ये ये मैं हूँ।
मैं एक्चुअली इस पार्ट को कट कर दूंगा ऑलरेडी, क्योंकि इस तरह की फालतू चीज़ें लोग शुरू में देख के फिर वीडियो स्किप कर
और ये ये है।
नहीं नहीं गाइस गाइस हम हम इसको बाद में जोड़ेंगे।
देते हैं कि यार इसमें तो फालतू चीज़ें हैं।
ये कैसे संभव है? आज का मंदिर बंद क्यों है? मंदिर तो हमेशा चालू रहना चाहिए।
दो फिर दो फिर बंद रहता है।
देखो मंदिर का मतलब इसकी बात कर रहे हैं, ये
गाइस ये बहुत
मॉडर्न ज़माने का मंदिर है एक्चुअली ये।
हाँ ये इसके प्रति लोगों का आकर्षण है।
तो यार कहानी कुछ ऐसे है कि देखो काफ़ी टाइम पहले सोचे थे कि लोग लोग काफ़ी चर्चाओं में तो बनाएंगे, मज़े करेंगे, और उस टाइम भाई साहब बड़ी चुल थी, बहुत सारे वीडियोज़ ही बनाए चैनल के ऊपर ढेरों लगा दिए, क्योंकि उस टाइम पे प्रैक्टिकल चीज़ें भी थी कि हम लोग घूमने फिरने बहुत जाते थे बाहर, उसी के vlogs बनाते थे। अब ऐसा तो है नहीं कि भैया अपने घर की चीज़ें डेली daily vlogs में दिखा दें, वो तो हमारा स्टार्टिंग से प्लान था ही नहीं, तो इसलिए नहीं बने थे। लेकिन इतने दिनों के बाद में आज फिर से सोचे कि कैमरा ला के रखा हुआ है, चलो आज दोबारा से यादें ताज़ा कर लेते हैं। सो बेसिकली अभी हम लोग जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं देखो वो मैं बताता हूँ। ये तुम देख पा रहे होंगे एक सामने पहाड़ दिख रहा है तुम्हें, इसके दूसरी साइड जा रहे हैं। कहने का मतलब ये कि जिस तरह की टिपिकल गांव होते हैं वैसी <laughs> एरिया है। और अभी हम लोग जा रहे हैं, अभी कहाँ जा रहे हैं, कुछ काम है एक्चुअली, पर्सनल काम है, फैमिली काम, family matter, it's family matter यार। आजकल तुम साला कुछ भी उठा लो, मूवीज उठा लो, सीरीज उठा लो, हर जगह यही रोना रहता है, फैमिली फैमिली फैमिली। तो बस वही है भाई। नहीं ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ, अभी वो देखी थी फास्ट एंड फ्यूरियस आई थी, कौन सा पार्ट था भाई, दसवां? हाँ तो एक्चुअली कहानी ये थी कि मैंने उससे पहले के कुछ एक पार्ट देखे नहीं थे, तो मुझे नहीं पता था। मतलब स्टार्टिंग के पार्ट देखे होंगे जब मैं कॉलेज में था, बट अभी उसके जो रिसेंट पार्ट थे लास्ट वाले वो मैंने नहीं देखे। बट अब कुछ दोस्त लोगों ने प्लान बनाया तो चले गए, देखने लग गए। अरे भैया फास्ट एंड फ्यूरियस क्या बताऊँ, खैर देखा था आईमैक्स में, बड़ा मज़ा आया, मतलब सिनेमा घर में बड़ा एंजॉय किया, सीटें काफ़ी अच्छी थी और आराम से रात को सोए मस्त। आधी मतलब मूवी में तो मैं सोया था, बट जो आधी देखी थी उसमें क्या था यार, मतलब उड़ रही थी गाड़ियाँ ये वो, ऊपर से फिर एक दो डायलॉग सुन लिए कि it's all about family family family. मैं कहा बहुत बढ़िया भाई, फैमिली के लिए साली दुनिया की लंका लगा दो तुम्हें।
गाइस ये हमारा कुत्ता देखो, कुत्ता साथ है हमारा।
अरे ये हमारा नहीं है भाई, ये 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 गलत चीज़ मत बता। ये यहाँ पे मंदिर है, भैरवनाथ का मंदिर है, जिनकी सवारी कुत्ता होता है। और भैरवनाथ को तो भाई साहब जानते होंगे आप लोग यार, I think Shiv जी का अवतार है कि क्या है वो।
तो ये रहा बहनों का।
ना।
इसको एक्चुअली क्या है ना, एंशियंट हिस्ट्री आप अच्छे से पता है, ये उन्होंने पढ़ाई करी है और अनफॉर्चुनेटली हमें थोड़ा कम पता है।
एक तो है भैरव, वो तो शिव जी के महारुद्रों में से एक हैं, और एक है भैरू बाबा, वो वो एक बाबा जी थे जिसका वध माँ शेरा वाले ने किया था, वो अलग है, वो अलग है। भैरू बाबा को अपन दारू चढ़ाते हैं, जबकि भैरव को दारू नहीं चढ़ाते। भैरव अलग चीज़ है।
तो आंसर मिल रहा है नास्तिक को।
बाकी आप लोग रिसर्च कर लो, पता लग जाएगा। देखो अभी हम लोग एक छोटे से मतलब ऐसे इलाके से होके जा रहे हैं जहाँ पे पहाड़ हैं, ठीक है, और राजस्थान में जो रेत के पहाड़ होते हैं वो हैं। बड़ी कमाल की चीज़ ऑब्जर्व करी है यार, मैं इस पॉइंट के बारे में बात करना चाहता था। एक्चुअली क्या है ना, औकात नहीं है कुछ कर पाने की, बट हम डिस्कस करते हैं। देखो मैं कुछ दिखाता हूँ आप लोगों को। ये जो तुम देख पा रहे हो ये ये मतलब रेत के पहाड़ हैं, ठीक है। और अभी आप लोग देख पा रहे होंगे कि यार ये तो बिल्कुल ही गंजे हैं, कहने का मतलब है पेड़ बड़े ही कम हैं। यहाँ पे ना पेड़ों को काटा जा रहा है, अभी काफ़ी हद तक कुछ पेड़ काटे जा चुके हैं, तो कुछ की अभी भी कटाई चल रही है उस साइड में। गांव के ही, समाज के ही लोग हैं, वही पेड़ों को काट रहे हैं। इसका मीनिंग क्या है, वो क्यों काट रहे हैं, उससे उनको क्या मिल जाएगा, क्या यहाँ पे खेती करी जाएगी?
अरे परेशान
तो भाई साहब पीछे तुम देख सकते हो यार, इसमें कौन खेती करेगा, ये रेत है तो खेती नहीं की जाएगी। एक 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 सवाल आता है कि भाई ईंधन के लिए काट रहे होंगे, क्या पता खाना प-, पकाने के लिए चाहिए। ऐसा ही बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इन पेड़ों को काट के ट्रैक्टर भर के प्रॉपर तरीके से बेचा जा रहा है। इसका मतलब ये है कि आपने दस पंद्रह पेड़ कटवा के अगर बेच दिए तो कुछ हज़ार रुपए आपके हाथ में आ जाएंगे। कहने का मतलब है कि पैसे के लिए किया जा रहा है, जो मेरे हिसाब से बहुत ही गलत चीज़ है। तो बेसिकली सरिस्का का आपने नाम सुना होगा, अलवर के आसपास राजस्थान में एक जगह है, मतलब वहाँ पे काफ़ी सारे वन्य जीव जंतु भी रहते हैं। तो ये वो इलाका है और यहाँ के आसपास में इसीलिए ये पहाड़ और इस तरह के जंगली इलाका इसीलिए कि ये सरिस्का के टच में आता है। लेकिन उसके बावजूद भी भाई साहब सरकार कुछ नहीं कर सकती, ना आम लोग अवेयर हैं। और वन विभाग की अगर मैं बात करूँ ना तो मुझे लगता है मजाक चल रहा है इस राजस्थान में तो ख़ास तौर पे। क्योंकि मैं आपको ऑनेस्टली एक और कहानी बताता हूँ। अभी तुम्हें एक सीन दिखेगा जस्ट मेरे पीछे, क्योंकि ये जो पहाड़ था जिसके बाजू से हम लोग आ रहे थे, अभी हम लगभग दूसरी साइड में आ चुके हैं। सरकार बड़ी ही घटिया और नौटंकीबाज है। कैसे है मैं बताता हूँ। मतलब ये, ये रास्ता है, यहाँ से ट्रैक्टर जा सकता है, बट यहाँ पे ये गड्ढा है देखो, ठीक है। और अब इस साइड भी देखोगे तो सेम तुम्हें यही दिखने वाला है कि ये गड्ढे हैं और फिर ये लीक बन गई है।
जेसीबी से ही
तो तुम्हारे मतलब मन में एक सवाल आ रहा होगा कि यार खनन जहाँ पे होती है वहाँ तक जाने के लिए जो रास्ते हैं उनके बीच में ये गड्ढे क्यों बने हैं? एक्चुअली हमारे यहाँ पे क्या है ना, जो भी लोकल पुलिस है या भाई साहब जो भी प्रशासन है जिसके अंडर कंट्रोल ये सारी चीज़ें आती हैं, वो है महाभ्रष्ट रिश्वतखोर, पैसे खाने वाले, ठीक है। क्योंकि शायद सरकार उनको पैसे देती नहीं है, देती होगी तो बहुत कम देती होगी, या फिर जितनी भी देती है उससे पेट भरता नहीं है। तो बेसिकली क्या करते हैं वो लोग, क्योंकि अब खनन करना इलीगल है, तो लेके आ जाएंगे जेसीबी और भाई साहब खाई खोद देंगे, भाई अब तुम यहाँ पे खनन नहीं कर सकते। उसके बाद मैं देखूंगा यार दो दिन हो गए ट्रैक्टर नहीं चल रहे, खनन तो बंद होगी, वाह हमारे प्रशासन ने कमाल कर दिया। तीसरे दिन फिर वापस से ट्रैक्टर चल जाएंगे, फिर साला समझ नहीं आ रहा हो क्या रहा है। तो भाई साहब बेसिकली कहानी ये है कि काफ़ी सारे लोग इकट्ठा होंगे, पैसे जुगाड़ेंगे और उनकी टेबल पे धरे आएंगे कि ले भाई इतने रुपए रख लो, एक महीने के लिए अलाउ कर दो। तो बेसिकली यहाँ पे ये चल रहा है, मतलब प्रशासन पैसे खा रहा है और खनन हो रहा है। तो मतलब मैं इस चीज़ को बड़ी सिंपल नहीं मान सकता, ये एक तरह से क्राइम है, इसमें पूरा प्रशासन इन्वॉल्व है, हमारी प्रकृति का खात्मा किया जा रहा है। तो यार एक्चुअली मैं वहाँ पे जो बात कर रहा था ना, वो मतलब हमारे प्रशासन की ही बात कर रहा था कि कितना करप्ट है और ये सब चीज़ें चलती हैं यार, अंडर the table चलती हैं। वही है ना, प्रूफ तो होते नहीं किसी के पास भी, चोरी छुपे ही करते हैं, पकड़े जाएंगे नहीं तो। बट ये बहुत ही बेकार चीज़ है कि इलीगल तरीके से बहुत कुछ काम हो रहा होता है, काफ़ी सारे लोगों को पता होता है लेकिन कोई आवाज़ भी नहीं उठाता, क्योंकि सबको लगता है इससे क्या फ़र्क पड़ता है यार, भाड़ में जा अपना क्या फ़र्क पड़ता है, अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता, प्रकृति, नेचर, देश, किसी कोई लेन देन नहीं है। एक्चुअली ये रियलिटी है। और टू बी ऑनेस्ट बताऊं तो यही वजह है कि पुलिस प्रशासन को मैं कुछ खास पसंद नहीं करता, क्योंकि मेरा मानना है कि सारे नहीं बट इस कंट्री में जो पुलिस प्रशासन है वो अराउंड 80 टू 90% करप्ट है, जो बहुत ही गलत बात है। मतलब जैसे ही महीना ख़त्म होने वाला होगा, प्रशासन पूरी गाड़ियाँ लेके आ जाएगा, खड्डे खुदवा देगा, कानून याद आ जाएगा कि भाई ये इलीगल काम तुम कर रहे हो, और जैसे ही दो दिन बाद उनके पास पैसे पहुंच जाएंगे सब कुछ अलाउ हो जाएगा कि चलो ठीक है होने दो। और कमाल का तो पता है ये सारा काम रात को होता है, दिन को नहीं होता। क्यों भाई? दिन को लोग देख लेंगे, कोई वीडियो बना लेगा, किसी न्यूज़ वाले को पता लग गया तो सबके लंका लग जाएगी ना। तो ये सारे काम रात को होने चाहिए। सो अभी हम लोग पहुंच चुके हैं उसी पहाड़ के पीछे की साइड, मतलब जिधर खनन का कार्यक्रम होता है उसके बीच में एक थोड़ी सी जगह जहाँ पे खनन कार्यक्रम नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे एक पुराना मंदिर है। तो चलो ये तो बहुत अच्छी बात है, कम से कम मंदिर की तो इज्जत करते हैं कि उसके आजू बाजू खनन नहीं करते। तो उसी मंदिर के आसपास हम लोग पहुँच चुके हैं। अब तुम्हें दिखाते हैं कि अगर कोई बाबा जी बन जाता है उसकी लाइफस्टाइल कैसी हो सकती है। तो इस तरह का तुम्हें मस्त मिलेगा रूम, मतलब बाहर के इलाका जहाँ आप तुम रह सकते हो। ये क्या है भाई, ये ये वो है यज्ञ, वो चिमटा दिख रहा है वो साधु का होता है, बेड वुड है, वहाँ पे रूम वगैरह हैं जहाँ पे तुम रह सकते हो। यहाँ पे भी देखो रहते होंगे पक्का। ये मंदिर है, let's go, खोलो भाई।
ये ये देखो, इससे पहले यहाँ पे क्या लिखा है,
पधारो हमारे मंदिर।
श्री सिद्ध
संवत 2052, तारीख क्या है सेवन फोर नाइन्टी फाइव, मतलब उन्नीस सौ पचानवे में इसका निर्माण किया गया था। उस टाइम हम में से कोई पैदा हुआ ही नहीं था यार। <laughs> चलिए, तो क्या लगता है भाई, अगर बाबा जी बन गया तो ज़िंदगी जी लेगा?
हाँ जब बाबा जी बन ही गए तो ये ये सब कुछ तो विरासत में मिलेगा भगवान की।
अरे मतलब संसार की मोह माया युक्त सुख सुविधाओं को छोड़ के ये जिंदगी जी लेगा क्या?
देखो यार, जब तक आप एक गृहस्थ जीवन में हो तब तक तो आप बाबा जी के लिए पूछना वो गलत ही होगा, और जब बाबा जी बन ही गए तो उसे क्या ही लेना देना फिर।
मैं भी जी लूँगा भाई, मैं जी लूँगा।
नहीं अभी अभी तू कहाँ गृहस्थ में है तू?
फिलहाल तो गृहस्थ, अरे यार मतलब कैसी बातें कर रहे हो यार, स्टूडेंट है पर संभावना तो इसी की है ना, तो उसी उस
हाँ स्टूडेंट है अभी तो तू।
अच्छा, कि गृहस्थ जीवन ही बसाना है आगे जाके।
देखिए <laughs> आप मुझे मेरी बात में उलझाने की कोशिश कर रहे हैं वासुदेव।
ये तो वो राजनीतिक खेल रहा है।
नहीं मतलब देखो भाई साहब ये ये कह रहा है कि अभी हम उसमें, अभी उस कुत्ता यार पूरा का पूरा मिट्टी में, मतलब अभी ये ये कह रहा है कि हम गृहस्थ जीवन में हैं और अभी वही चल रहा है, तो मतलब प्रेडिक्शन वही है कि भाई जैसे पूरी दुनिया चलती आई है उसी कुएं में जाके तुम्हें भी गिरना है, यही बात है ना।
नहीं नहीं हाँ हम ऐसे नहीं करेंगे, हम कुछ अलग करेंगे।
अरे देखो मैं आपको दूसरा एग्जांपल देता हूँ। अगर आप हिंदुस्तान में पैदा हुए हो तो आपको आपको लगता है कि दुनिया का सबसे अच्छा देश हिंदुस्तान है। अगर आप पाकिस्तान में पैदा हुए हो तो आपको पाकिस्तान लगता है, तो वही बात।
नहीं नहीं लगता, किसको लगता है? पाकिस्तानियों को नहीं लगता।
अगर आप अमेरिका में पैदा हुए हो तो आपको अमेरिका लगता है।
अमेरिका का रख सकते हैं, पाकिस्तान पाकिस्तान की औकात
सुनो मेरी बात सुनो, मतलब ये है कि जो आपको मिला है ना आप उसे थोड़ी बुरा बताओगे, जो नहीं मिला है उसे आप बुरा ही बताओगे, तो वही बात है। अभी हम यहाँ पर हैं।
बट यार आप जन्म ले रहे हो तो माँ बाप तो होते ही हैं, तो परिवार सबको मिलता है, तो वो सबको परिवार ही अच्छा है, तो फिर इतने सारे बाबा जी कैसे बन जाते हैं?
हाँ तो फिलहाल के लिए अपने एक समाज में है फिलहाल, और हमें अपना ये मुरली समाज
कौन से कौन से समाज में है? अबे हिंदू समाज में है बे तू।
कहने का मतलब यार भाव समझो ना यार आप।
नहीं नहीं भाव नहीं सब
इस
बहुत उम्दा लाइन बोली है।
घुंघरू की आवाज आ रही है, कुछ ऐसा लगता है वो बहुत आ रहा है।
हम्म, पैर में पैर में बांध रखे होंगे घुंघरू है ना भाई। ये जो बंदा है इसको नाचने का बहुत शौक है, ये bar bar बजाता है, तो जरा दर्शकों को दिखा दे एक बार।
I am dancer. ये मंदिर है, वरना नाच लेता
अबे तो नृत्य नृत्य अच्छी चीज है, मंदिर में क्यों नहीं हो सकता नृत्य यार?
पता घुंघरू तो थोड़ी देर पहले तो आपने किसी बंदे को
नहीं वो यार देख, नृत्य और मुजरे में फर्क होता है, ठीक है। नृत्य यार भगवान शिव भी किया करते थे, नृत्य से अच्छी चीज यार। मैंने तो मुजरे के लिए कहा था, मैंने कुछ गलत नहीं कहा था, मैंने तो ये कहा था कि यार
वो वो हमारा कुत्ता घूम कर आ चुका है, पूरी मंदिर को वो कर दिया।
ये हमारा कुत्ता है ही नहीं, बेवजह किसी और गांव वाले कुत्ते कुत्ता बनाया, साला बहुत बेवकूफ़ है ये। देखो तुम्हें दिखाते हैं इसको,
इसमें भी रेसिस रेसिस
आ जाए
ये लोट क्या है पानी में ना, वहाँ पानी भरा जा।
कीचड़ का हो रखा है, अभी भी ढूंढ रहा है खाने के लिए कुछ नहीं।
इसने एक्चुअली अपनी ज़िंदगी में आज तक एक भी शिकार नहीं किया है। कोशिश कोशिश बहुत करता है लेकिन शिकार हो नहीं पाता। मतलब मैं एक दिन देख रहा था, एक कोई मोटी सी मधुमक्खी थी, इसके मुंह के ऊपर घूम रही थी, उसको खाने की कोशिश कर रहा है। मतलब यार हद है।
अरे मोर की आवाज है।
ये मोर की आवाज़, हमारा राष्ट्रीय पक्षी।
बहुत सारे मोर हैं यार यहाँ पे, बहुत सरिस्का का इलाका है ना, इसलिए काफ़ी जगह पे तो मोर भी विलुप्त हो चुके हैं।
दक्षिण में नहीं मिलते अरे दक्षिण में नहीं मिलते।
मैं माँ मार के कौन
नहीं, मोर विलुप्त होते जा रहे हैं यार। अब तुम देखो चिड़ियाघर में तुम्हें मोर दिख जाएंगे। चिड़ियाघर में मोर दिखने का मतलब है कि वो विलुप्त हो चुकी है और राष्ट्रीय पक्षी है। बट अच्छी बात ये कि ये सरिस्का के पास वाला इलाका है, तो यहाँ बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। और वैसे भी अभी मई का एंड चल रहा है, अभी जून जुलाई अगस्त मतलब बारिशों का सीज़न आने वाला है, तो अब तो ज़बरदस्त बारिश होंगी, तो इनकी तो ज़िंदगी में मज़ा आ जाता है बारिश में। चारों तरफ पेड़ पौधे हरे भरे हो जाएंगे, घूमने का बड़ा मस्त माहौल रहेगा। तो इसलिए अब आने वाले टाइम में डेली डेली तो नहीं आएगा।
फिर देखना डेली डेली ब्लॉग आएगा, डेली की डेली।
डेली डेली वो लोग बनाते हैं जो अपनी खुद की पर्सनल लाइफ दिखाते हैं कि देखो कि देखो गाइस मैंने आज ज़िंदगी में ये उखाड़ा है, आज मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, <laughs> मेरी फैमिली में इतने सारे लोग हैं, मेरे को ये हो गया, मेरे को वो हो गया।
नहीं नहीं दो तीन दिन में तो आ जाएगा I think. मम्मी ने आज मैगी बनाया, मम्मी ने थप्पड़ दिया। लेकिन अब पहले सुन, दो या तीन
मतलब साली पर्सनल लाइफ को पूरी दुनिया के सामने रख दो टीवी सीरियल की तरह।
दो
ऐसा नहीं है हम लोग कहीं घूमने उन्हें जाते हैं तो ही बनाते हैं भैया।
दो या तीन साल पहले आप ऐसे सोच नहीं सकते थे कि आप परिवार की बातें ही फेमस हो जाएंगी, यानी blogs.
ये भी है।
ये तो एक दो तीन साल पहले इंसान
भाई कौन कौन नहीं सोच सकता था, कौन नहीं सोच सकता था इंसान। अब तू बावला है, तूने बिग बॉस का नाम सुना है? कब से चलता है वो, है क्या? आलतू फालतू लोगों को एक पिंजरे में डाल के फालतू लड़ाइयाँ लड़ते हैं, वो इतना पॉपुलर हो सकता है तो किसी के घर की चीज़ें पॉपुलर कैसे नहीं होंगी यार।
अरे ये ये ये
मतलब यार ये ये कॉमन चीज़ है, किसी दूसरे की लाइफ में क्या हो रहा है, इंसान को बड़ा इंटरेस्ट रहता है इस चीज़ में।
चुगली
तो सीधी सी बात है यार, अगर तुम vlogs के थ्रू अपनी पर्सनल लाइफ दिखाओगे तो लोग तो टीवी सीरियल की तरह देखेंगे ही ना।
जब तो एक तक का पूरा बर्बाद हो रही है, नहीं उसको कोई देख नहीं रहा, उसकी नागिन उगिन पता नहीं कहाँ भग गई यार।
और भैया नागिन्स की तो बात मत करो, पैरेलल यूनिवर्स, मल्टीवर्स, साला मार्वल डीसी सब भाड़ में गए।
हाँ। और वो एक नागिन आने वाली थी ना जो कोरोना टाइम में पूरी दुनिया को बचाने वाली थी, हिमालय की नदी में पता नहीं बचा ली।
बचा तो ली, बचा बच गया ना, देख ले कोरोना चला गया है, वरना हम तो साला डूब रहे थे।
<laughs> ये
एक्चुअली यार हुआ ये है कि हमारे एक मित्र ने एक स्टोरी डाल रखी थी व्हाट्सएप के ऊपर, किसी कॉलेज में प्रोग्राम चल रहा था, वहाँ पे एक नृत्य प्रोग्राम चल रहा था, उसका वीडियो बना के उसने डाल दिया। तो भाई यार मैंने तो मजाक मजाक में ये लिखा था कि यार ये जो तुम देख रहे हो ना, it's a low quality मुजरा, क्योंकि उसमें यार बड़ा ही मतलब कॉलेज का फंक्शन डांस प्रोग्राम हो रहा था। तो मैंने उसको ये बोल दिया कि यार देख, अगर रात का माहौल होता, सामने अच्छा खासा प्रॉपर मुजरा चल रहा होता और तुम्हारे हाथ में दारू की बोतल होती, भाई साहब मज़ा तो उसमें है यार, इसमें क्या मज़ा है। वो भाई साहब बुरा मान गया, वो बोलता है यार तुम कैसी बातें कर रहे हो, स्कूल यूनिवर्सिटी को गुरुकुल थोड़ी बना देंगे, ये सब तो होता ही है आर्ट कला के नाम पे। मतलब वो काफ़ी कुछ ज्ञान देने लग गया कि तुम्हारे जो एंशिएंट हिस्ट्री है ना, गुरुकुल सिस्टम था, उसमें तो कला की कोई कदर थी ही नहीं। हम्म, मतलब सही है, नृत्य कला तो मेरे ख्याल से अभी ईजाद हुई है इस कंट्री में, मतलब अभी मॉडर्न टाइम में ही डांस वगैरह स्टार्ट हुआ है। पहले तो शायद नृत्य जानते ही नहीं थे ना हमारे, मतलब रामायण महाभारत में मुझे भी याद नहीं आता। संगीत सुना था तुमने? वो लव कुश गा रहे थे, वो क्या था, वो कुछ संगीत ही था कि कुछ रैप कर रहे थे वो, या फिर महाभारत काल में, मतलब उनका जो कहना था वो ये था कि देखो कला को हमेशा से दबाया जाता था हमारे यहाँ पे, गुरुकुल्स में तो खास तौर पे ज़बरदस्ती।
टाइम टू टाइम के रैप गए हाले।
कहने का मतलब ये है कि अब जो ये हो रहा है कॉलेजों में ना, ये हल्का फुल्का मुजरा टाइप होता है, इट्स ए गुड थिंग। आप में से बहुत सारे लोगों को लगता होगा बहुत अच्छी बात है, बढ़िया है यार, मैं कहाँ मना कर रहा हूँ, मॉडर्न एज है, करो यार, मैं तो करो, तुम नंगे नाचो, मुझे क्या।
गाइज मैं आपको बता दूं, यही वो थोड़ी छोटी छोटी वजह है जिसकी वजह से वो बंदा कई दिनों से घर नहीं आ रहा। ये <laughs> ये उसको ऐसे कुछ ना कुछ बोलता रहता है, फिर वो शर्म के बारे सोचता है यार घर जाऊंगा फिर ऐसे कुछ बात होगी, फिर वो बेइज्जती करेंगे, इसलिए आता ही नहीं हो घर। <laughs>
नहीं यार देख, मैं ऑनेस्टली बताऊं तो मेरे को ना पढ़े लिखे लोग बड़े अच्छे लगते हैं, लेकिन कुछ ज़्यादा पढ़ जाते हैं ना, और पढ़ने के बाद में जब वो उड़ने लग जाते हैं, यानी कि धरती पे पाँव जब नहीं होते, तो मुझे यार वो बंदे ना अनसेफ लगते हैं। क्योंकि तुम सोच के देखो, कोई भी हवा में उड़ रहा है ना, वो मतलब कभी भी गिर सकता है यार, हाथ पाँव तुड़वाएगा, ज़्यादा हवा में उड़ गया तो साला मर जाएगा। इसीलिए मुझे जो ये ज़्यादा पढ़े लिखे लोग होते हैं, जो ज़्यादा हवा में उड़ते हैं, ये कुछ खास पसंद नहीं आते। मतलब यार पढ़ाई हमने भी करी है, उच्च स्तर तक पढ़ाई करी है यार, बट हवा में नहीं उड़ना चाहिए यार। अब आजकल के लोंडे क्या है ना, थोड़ा सा बाहर जाएंगे, मॉडर्न कल्चर से इंटरेक्ट होंगे, कुछ नए ज़माने की दो चार चीज़ें देख लेंगे, गाँव के लड़के खास तौर पर सिटियों में जाके सिटी की दो तीन चीज़ें देख लेंगे, उन्हें लगेगा भाई साहब ये है दुनिया, यही है असली ज़िंदगी, हमारे गांव में तो गंवार रहते हैं, उनको ये लगने लग जाता है। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा गलत है, मतलब पाँव हमेशा ज़मीन पे होने चाहिए, उसके बाद तुम कद बढ़ा लो कितना भी, बट हवा में नहीं उड़ना चाहिए यार।
भाई औकात तुम्हारी।
यही वजह है कि वो जो बंदा है वो कई बार हवा में उड़ने की कोशिश करने लग जाता है, तो क्या है ना, एज ए ड्यूटी बनती है कि पकड़ के उतार दो नीचे। बेइज्जती थोड़ी है यार, इट्स ए फन कॉमेडी है और क्या है।
नहीं नहीं गाइज, इसी के इसकी इन्हीं हर- हरकतों के चक्कर में गांव के बहुत सारे बच्चे इससे नाराज रहते हैं, इसके पास आते नहीं अब जल्दी से, हालांकि खुद आकर तो बोलेंगे नहीं, पर दिखता है उनके चेहरे हाव भाव से जब इसके पास।
नहीं मैं मैंने क्या कर दिया, क्या किसको क्या किया ये तो बता
अरे तू, मैं आपको बताता हूँ, एक, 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 एक लड़का था <laughs> जो उसको चाव है, वो जिसकी भी शादी हो जाए वो तो नाच लेता है। <laughs> अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाके आता है, बहुत सारे मतलब रिश्तेदार को टूर करता रहता है। उसका इसने ऐसा जीना हराम कर दिया था कि उसको ऐसे फील कराने लगा कि दुनिया का सबसे नीच इंसान तू ही है।
भाई। इसमें तुम मेरी ना गलती निकाल के बताओ। देखो देखो मैं मैं इस कला का सबसे बड़ा कदरदान हूँ यार।
यार कला है तो है बंदे में यार, इसमें कौन सी बड़ी बात है यार।
देखो उसका सीन ऐसा था कि वो प्रोग्राम्स में डांस शो करता था, मतलब नाचना उसको बड़ा पसंद था। मैंने तो उसे सुझाव दिया था कि भाई अपनी कला को छुपा क्यों रहा है, शर्मा शर्मा के क्यों नाचता है, इसको तू सबके सामने ले आ, एक यूट्यूब चैनल बना ले, इंस्टाग्राम चला, क्योंकि वहां पे यार इस तरह के नृत्य कार्यक्रम बहुत अच्छे पसंद किए जाते हैं। तो मैंने तो उसको ये कहा था कि यार तू शादी में नाचता है, दिखता भी नहीं हो किसी को, तो एक बना ले यार, एक चैनल बना ले और सबके सामने कर सब।
इसमें गलत क्या है यार? मैं तो कलर का कदरदान हूँ, कदरदान।
और गाइस एक बार कहे तो ठीक भी है, ये बार बार बोलता है उस चीज को <laughs> जबरदस्ती बोलता है।
ज़्यादा ज्ञान नहीं देता।
मुझे बहुत बुरा लगता है जब किसी में खास कला हो और वो छुप छुप के उसका प्रदर्शन ना कर रहा हो इस दुष्ट समाज की वजह से। तो मेरा जिम्मेदारी बनती है उसे समझाना कि भाई तू समाज की परवाह मत कर, तेरी कला को दिखा, सबको दिखा तू। मैं तो इसको भी कहता हूँ तेरे अंदर अगर कोई कला है <laughs>
हमारे अंदर कला है।
तो निकाल
मेरे मेरे
काला है इसके अंदर तो काला है।
निकाल उस कला को।
मेरे एक यूट्यूब चैनल है <laughs> विकास है ये।
ओ my God.
सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सब कुछ कीजिए।
चलो मेरा सवाल ये, क्या करते हो उस चैनल पे,
मैं वीडियो बनाता हूँ, शॉर्ट वीडियो, शॉर्ट वीडियो जो आसपास अपने नॉर्मली फनी या फिर जो भी है, जैसे कि कोई आसपास कुत्ता कुत्ता या फिर आई थिंक कोई नाटक टाइम है, स्टोरी, शॉर्ट स्टोरी या
किस तरह की वीडियो बनाते हो, फनी कैसे? मैं ऑनेस्टली बताऊं, तुम जाओ जाके देख लेना उस चैनल पे, एक भी वीडियो देखे अगर तुम्हें हंसी आ जाए ना भाई साहब, मुझे अनसब्सक्राइब कर देना तुम। मतलब यार कौन सी कॉमेडी की बात, एक बात बताओ, फोन सबके हाथ में, मैं जा रहा हूँ, मैं दिन में दस दस पंद्रह पंद्रह सेकंड के हजारों के लिए बना सकता हूँ।
यस
कहीं कुछ दिख गया, पेड़ दिख गया, चलो पेड़ का वीडियो बना दिया। अब उससे क्या फर्क पड़ेगा यार? जनता, क्या जनता के पास आंखें नहीं है क्या? उस शहरों में जेल में थोड़ी बंद है जो तू उनको दुनिया दिखा रहा है?
तो यानी हम एक से ही सौ तक पूछेंगे तो हमारे हमारी ये फर्स्ट अभी वो है, यानी बनाने की कला
कितना टाइम हो गया, कितना टाइम हो गया ये बता।
गाइस
दीपावली से स्टार्ट है, आई थिंक एक साल तो नहीं हुआ यार।
एट बहुत पहले चल रहा है इसका दो।
यानी वो तो टाइम, वो तो कभी कभी डालता था या बस ये फालतू टाइम में, यानी एक तरह से दीपावली यानी एक साल, एक साल आई थिंक दीपावली पे हो जाएगी जब देखना हमारा कमाल।
ओके।
आप हमारा ऑटोग्राफ लोगे, ऑटोग्राफ।
देख गाइस, ये बंदा है ना जो बहुत कुछ कहना चाहता है, इसके सारे शब्द इसके पेट में है पर ये बोल नहीं पाता, इसकी हिंदी थोड़ी वीक है, आप इसकी आंखों से समझ लेना सब कुछ।
यार जब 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 निकलेगी ना एकदम तो आंधी तूफान गैस की तरह निकलेगी, तो गैस निकलती है ना हमारे पेट में से, तो ऐसे निकलेगी,
देखो बस गाइज ये ये है ना जो चाहता ये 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 चाहता है कुछ शब्दों का प्रयोग करके आपको समझाना चाहता है, पर
ओ मोर बोल रहे हैं बारिश आएगी। ओ
बारिश आएगी।
देखो मेरा ये कहना है भाई साहब, तुम्हारी कला है ना, मैं मानता हूँ और मुझे पूरा भरोसा है तू भी एक दिन पॉपुलर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस देश में होंगे पोंगे लोग बहुत पॉपुलर हो रहे हैं यार। अब मैं नाम तो लेना नहीं चाहता, पर तुम देख लो अपने चारों तरफ बड़े बड़े लोग,
बड़े बड़े कौन? थार भाई जोगिंदर।
तारा भाई, जोगेंद्र, उर्फी जावेद, एक और था ना वो
नहीं नहीं नहीं,
हिंदुस्तानी भाऊ
हिं, हिंदुस्तानी भाव नहीं यार, वो तो ठीक है, वो तो यार हिंदुस्तानी भाव के पास तो कंटेंट था यार, गालियां देता था भाई, तू <laughs> ऐसे मत बोल।
तो उस तरह का
एक और था ना वो ढिंचक पूजा, तो और कौन था यार, एक वो मंडल मंडल आई थी रेनू मंडल,
रानू मंडल, और और सबसे बड़ा
रानू मंडल,
अनु मलिक और उसका भाई अब्बू मलिक,
ढाबा का बाबा,
ढाबा का बाबा। तो ठीक है यार, हर कुत्ते का दिन आ सकता है इस देश में, तो सही बता रहा हूँ, तुम लगे रहो यार, कभी ना कभी तुम्हारी भी चढ़ जाएगी।
वो बाबा का ढाबा था।
उल्टा बोल दिया।
क्या बोल दिया?
ढाबा का बाबा बोल।
ढाबा का बाबा।
वो ऐसा है था ढाबा।
सो, देखिए अभी बहुत सारा लेंथ हो चुका है, इससे ज़्यादा अपलोड नहीं हो पाएगा। सो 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 बस यार अब और क्या दिखाएंगे, दैट्स इट, थैंक यू।
बस कुत्ता कुत्ता दिखा।
और इसको क्या हो गया, ये पावड़ा हो गया क्या? क्या हो गया अरे तेरे को, हैं? अबे पागल तो नहीं हो गया तू? लोट पलेटी मार रहा है तू। चलो भाई चलते हैं। सो हैं?
थर्ड बार कोशिश करो सिर्फ
सो अबे नीचे आ जा साले। So guys that's it, thank you and bye bye.
bye bye, subscribe like and comment.
नहीं नहीं ये ये सब हम नहीं बोलते, मन करे तो करना, नहीं मत करना, ठीक है।
वरना बाहर में जाओ।